वेल्कम टो मैं चैनल तो गाइस टूड़ी का वीडियो टॉटोरियल है यह में आज किया है यह में प्रथा से इंस्पार्ट होके किया है जो कि नागिन 6 में है यह में इसको ज़रू ट्राय करना चाहती थी तो इस में रिक्रेट किया है जैसे आप किसे इस पिल कर दियल ओर इसी तरुके से अपने दोनो आ डो को डव्ध न कर लें रहा तो आप लोगों को फोशेह autant नगा listen अफ्टर देट जब आप इन दोने आइब्रोज को फिल कर लेते हैं आपको एकस पोड़ी की मिदद से इन प्रोड़क्ट को मिक्स कर देना है जो आपको बहुत साथा लग रहा है उसके बाद मैं एक क्यूटिप बहुत लेती हूँ इससे मैं अपने आइब्रो को एकस पर लिए इसके बाद मैं लूस पांटर लूँगी और उससे अपने सारे पेस को सेट कर लूँगी जिससे आइशेड़ लगाऊंगी तो इसका फोल नहीं होगा जैसे आप लोग देख सकते हैं आफ्टर दैट जी देखिए मैं गोल्डन एंड प्लैक कलर लेरी हूँ जो कि टेल सी बनाई है और मैंने अपने आइस को शेप देना स्टांट कर दे हैं ब्लेंडिंग ब्रश पे ताक कलर ब्लैक लेके उसको अच्छी से ब्लेंड करने के बाद अपने आइलाइनर अप्लाय करना है वैसी मैं इस पूरी मेकप में विंग एंगल प्रश यूज करी जो मे करना है अपने सावर अपने आइस के नीचे में अपने आयशे से जो कि नीचे में हल्का सब अस्टनीकला्य loss powder के साथ अपने सारे सारे सीच कर लिया है किन अपने सारे सारे बेस में और सेट करने के लिया कोई प्रोड़क्त उसके कर नाया ऐसमें मैंने अपने ब्रश पर क्रीम क्रीम कंटॉड़ 6 छो डौ लगा गया जीक पर लगाना स्टार्ट करना है और इससे ब्लेंडिक बहुत अच्छे से होती है और इससे पता नहीं लगता कि आपको लाइंट रहा है इसके बाद काई हमने अपने लिपस को शीप दिने अगर आप बास लिप लाइनर नहीं है तो आप इस तरह के ब्रश का लिपर पर इवर्यवन मैं इसे को जाद तो यूज करती हूँ जब मेरे पास सेम कलर का अप्लाइनर नहीं होता तो इससे आपके लिप्स को अच्छे से शेप मिल जाती है और आइडन्टिफाई हो जाता है तो अपने लिप्स को ऐसे शेप देने के बाद आपने इस पर यूश्य में मैं मैं में से नहीं लेखिव पर समर सेज़न में हमें शाव लॉसय लिप्स प्रफेर करती हूँ इप मॉस्च्छर तो आपयों जो क्यूंट थी शुदी आपक एंज मैं आपके वीडीय प्रिस यह ग्मेंश श्री मैं एंडिक वीडीयो प्रिज शेयर थीयू I hope you all support me if you like my video